स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL 2020 के expected maths set 4 की। ऑलरेडी हम 3 set कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा तो इसके डिस्क्रिप्शन में part 1, part 2, part 3 के नाम से लिंक मिल जाएगी, आप जाके वहां से देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी टॉपिक नहीं समझ में आता है या किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो आप यहाँ कमेंट कर दिया करें, मैं वो क्वेश्चन देख लूँगा। और आप टेलीग्राम ग्रुप में मुझे टैग कर दिया करें, मैं आपको पर्सनल आईडी पे या पीएम कर दूँगा, ठीक है, या डीएम कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, और किसी टॉपिक का बहुत बेसिक समझने के लिए मैंने previous year topic wise solve करवा दिया है ऑलरेडी। और कई सारे, जैसे अभी टाइम एंड वर्क का हम कर रहे थे, हमने, अ, 2020 की जो क्लासेस चल रही है हमारी CGL की, उसमें हमने कर लिया था। तो टाइम एंड वर्क हमने, हमने इतना ब्रीफ किया है, ब्रीफली किया है कि मतलब वो उसमें जहाँ स्टार्ट होता है टाइम एंड वर्क और जहाँ पे ख़त्म होता है, यानी कैट लेवल तक हमने कर लिया है। अभी मैं उसमें 20 क्वेश्चन का एक set प्रोवाइड कर दूंगा आपको टेलीग्राम पे, जिससे कि आपको मेंस के, मेंस के 3 गुने लेवल का होगा, ठीक है। तो आप लोग वो सब प्रैक्टिस करते रहें। और हाँ, ये CGL 2020 के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना CHSL के लिए। वीडियो पसंद आएगी लाइक कर देना और चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब नहीं करते हो बुरा लगता है, सारे लोग सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, क्वेश्चन में क्या दिया गया, कहा गया ये फ्रैक्शन यानी एक भिन्न बिकम्स वन by थ्री, यानी हो जाती है एक बटे तीन, when one is subtracted from both the numerator and the deno. The same fraction becomes one by two when one is added to both the numerator and the denominator. कहा गया the sum of numerator and denominator of the fraction is, कहा गया कि एक भिन्न है वो एक बटे तीन बन जाती है जब एक घटा लिया जाता है उसके अंश से और हर से, यानी कोई भिन्न है उसके अंश और हर से जब एक एक घटा लिया जाता है तो वो एक बटे तीन बन जाती है। और कहा गया कि अगर उसके अंश और हर में एक एक जोड़ दिया जाए तो वो एक बटे दो बन जाती है। तो आपसे पूछा गया कि उसके जो भिन्न है उसके अंश और हर का अंतर योग क्या होगा। आपसे कहा गया कोई भिन्न है। अच्छा, भिन्न क्या होती है, जिसको ए by बी के फॉर्म में लिखा जा सके। हम मान लेते हैं हमारी भिन्न है ए by बी। अब कहा गया कि अगर इसके अंश और हर में एक एक ऐड कर दिया जाए, पहले केस में सब्ट्रैक्ट करने की बात की गई यानी घटाने की बात की गई तो घटाने वाला कर लेते हैं, यानी कि इसके अंश में से एक घटाया जाए यानी ए माइनस वन कर दिया जाए और हर में से भी एक घटा लिया जाए यानी बी माइनस वन कर दिया जाए, तो इसकी वैल्यू हो जाती है वन by थ्री, ठीक है। और दूसरा केस दिया गया कि अगर दोनों में एक एक जोड़ दिया जाए यानी ए प्लस वन कर दिया जाए और बी प्लस वन कर दिया जाए तो इसकी वैल्यू हो जाती है वन by टू। अब आपसे पूछा गया कि ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी, यानी अंश और हर का योग क्या होगा, यही पूछा गया। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको दिया गया A minus one upon B minus one is equal to one by three, A plus one upon B plus one is equal to one by two, तो ए प्लस बी। देखो सिंप्लीफिकेशन का माने, अलजेब्रा का माने, जिसका मानना है नंबर सिस्टम, तीनों में से किसी का मान सकते हैं क्वेश्चन, तीनों एक ही तरह के टॉपिक होते हैं।
तो चलो करते हैं। देखो अगर आपको ए और बी का योग निकालना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि ए की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू कितनी है। अच्छा, अगर आपको वैल्यू निकालनी है तो आप एक इक्वेशन बना लीजिए इससे और एक इक्वेशन बना लीजिए इससे। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये आपका मिल जाएगा थ्री ए माइनस थ्री, कैची गुणा कर दीजिए, is equal to B minus one, यानी कि हम कह सकते हैं three A minus B is equal to three minus one यानी कि टू। तो एक इक्वेशन ये बन गया और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मिलेगा two A plus two is equal to B plus one, यानी कि two A minus B is equal to minus one. यही तो हो गया, ये आपका इक्वेशन बन गया सेकेंड। अब क्या काम करना है, इक्वेशन वन और टू को घटा लीजिए। अगर हम एक और दो को घटाएंगे तो हमारा बी भी तो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि बी भी कैंसिल, जब नौकरी नहीं मिलेगी बी भी cancel. Three A minus two A, it means A is equal to two minus minus one यानी कि थ्री। ए बराबर तीन आ गया, आप किसी एक में रख के बी की वैल्यू निकाल लीजिए। तो अगर हम यहाँ पे रख रहे हैं तो हमारा हो जाएगा तीन में से तीन का गुणा यानी कि नौ minus B is equal to दो, यानी कि बी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा नौ माइनस दो यानी कि सात। अब आपके पास ए की वैल्यू है, आपके पास बी की वैल्यू है, दोनों की पुट कर देंगे तो ए प्लस बी कितना हो जाएगा तीन सात दस। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था, कितनी सिंपल लैंग्वेज में दिया गया था। और अगर आप हिंदी को लेकर परेशान हैं तो मैं एक बार ट्रांसलेट कर दे रहा हूँ, आप हिंदी में लिख लीजिए कि एक भिन्न एक बटे तीन हो जाती है अगर इसके अंश और हर दोनों से एक घटा दिया जाता है। सेम भिन्न यानी वही भिन्न एक बटे दो बन जाती है अगर उसके अंश और हर दोनों में एक जोड़ दिया जाता है। आपसे कहा गया उसके अंश और हर का योग बताइए, ठीक है, ये मत लिखिएगा, आपसे कहा गया, ठीक है। समझ आ गया? अगर समझ में आ गया तो लाइक करो, क्यों नहीं करा। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कहा गया कि suppose triangle A B C be a right angle triangle where angle A is equal to 90 degree and A D is perpendicular to B C. If area of triangle A B C is 40 centimetre square, area of triangle ACD is equal to 10 centimeter square and AC is equal to 9 centimeter, then the length of BC is equal to। आपसे कहा गया ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें A नब्बे अंश है। आप ऐसा कुछ बनाइए, देखिए हम क्या करते हैं, ये आपका एक ट्रायंगल बनाते हैं, इसमें हम A को मान लेते हैं नब्बे अंश, यानी ये हमारा ट्रायंगल है, ये आपका एक ट्रायंगल है और इसमें A आपका नब्बे अंश है, A नब्बे अंश है, यानी ये A है, ये B है, ये C है, A D perpendicular to B C है, तो इसको ए डी बना दीजिए, ए डी, ये इस पे परपेंडिकुलर। अब कहा गया if area of triangle A B C is equal to forty centimetre, यानी ए बी सी की एरिया कितनी दी गई, फोर्टी दी गई है, और आपको दिया गया area of A C D यानी इसकी एरिया दी गई है दस सेंटीमीटर स्क्वायर, तो आपसे कहा गया ए सी की एरिया कितनी होगी, ए सी सॉरी ए सी बराबर नौ सेंटीमीटर दिया गया, यानी ए सी बराबर नौ सेंटीमीटर दिया गया, तो आपसे बी सी की लंबाई पूछी गई, यानी इसकी लंबाई पूछी गई। समझ आ गया? अब देखो अगर मैं बात करूं कि आपसे क्या पूछा गया है, किसकी लंबाई पूछी गई है, बी सी की लंबाई। अब एक चीज़ ध्यान से देखो, अगर ट्रायंगल ए डी सी को देखो, ट्रायंगल ए डी सी में ब्लैक कर दे रहा हूँ, ट्रायंगल ए डी सी को देखो और ट्रायंगल ए बी सी को देखो। देखो इसका डी कोण 90 अंश है और इसका जो ट्रायंगल ए बी सी का है इसका ए कोण 90 अंश है, यानी इसका डी और इसका ए बराबर है। सी दोनों में कॉमन आ रहा है, यानी सी इसका हो गया, सी इसका हो गया, और बी देखो इसमें बी आ रहा है, देखो ए सी बी वाले में ए सी बी हो गया और इसका डी सी ए हो जाएगा। और ये दोनों ट्रायंगल्स कैसे हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है angle D, triangle D C A को देखिए या ए डी सी को देखिए, डी नब्बे है तो ट्रायंगल ए सी बी में ए नब्बे है। आपसे कहा गया सी दोनों में कॉमन है और अगर दो कोण बराबर हो गए तो तीसरा अपने आप बराबर हो जाएगा, यानी दोनों ट्रायंगल्स कैसे हो जाएंगे, सिमिलर। अब अगर दो ट्रायंगल्स सिमिलर हैं तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या हो जाएगा, यानी अगर मैं बात करूं कि ट्रायंगल ए बी सी का क्षेत्रफल अपान ट्रायंगल ए सी डी का क्षेत्रफल, तो आप कहेंगे इनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा, क्योंकि अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं, यानी if two triangles are similar then ratio of their areas will be square of ratio of corresponding side. यानी कि अगर आपको दो समरूप त्रिभुज दिख जाएं और उनके क्षेत्रफलों का अनुपात आपसे पूछा जाए तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है, उनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर। Got it. अब एक चीज़ बताओ, एबीसी की, अब एक चीज़ आपसे पूछा क्या गया, आपसे बीसी पूछा गया। बीसी कौन सी भुजा है, 90 के सामने वाली, यानी एबीसी में, एबीसी में बीसी 90 के सामने वाली भुजा है, यानी हम इसकी अगर 90 के सामने वाली भुजा ले रहे हैं तो इसकी भी एडीसी की भी 90 के सामने वाली भुजा यानी एसी लेनी पड़ेगी और इसी का स्क्वायर कर देंगे तो इनकी एरिया का अनुपात हो जाएगा। लेकिन हमें एक चीज़ और पता है, हमें पता है ट्रायंगल एबीसी की एरिया कितनी है 40 और ट्रायंगल एसीडी की एरिया कितनी है 10, यानी बीसी का स्क्वायर बटे एसी का स्क्वायर बराबर आ गया चालीस बटे दस यानी कि चार, यानी हम कह सकते हैं बीसी बटे एसी बराबर चार का वर्गमूल दो। अब अगर बीसी बटे एसी बराबर दो हो गया तो हमारा बीसी बराबर कितना हो जाएगा, दो एसी, बीसी बराबर दो एसी। अब एसी की वैल्यू आपको पता है दस है तो बीसी बराबर कितना हो जाएगा, दो इंटू दस यानी कि ट्वेंटी, कितना आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो B C is equal to कितना आ गया twenty centimetre, B C is equal to twenty centimetre. समझ आ गया? तो आप, अच्छा हाँ, ये A C is equal to nine दिया गया था, sorry A C is equal to nine दिया गया था, टू इंटू नाइन यानी कि एटीन सेंटीमीटर। बी सी की लंबाई कितनी आ गई एटीन सेंटीमीटर। यहाँ पे अगर आप ए सी निकाल लेंगे तो ए सी की वैल्यू आपको यहाँ देखिए नौ दी गई थी, तो ए सी इंटू टू यानी कि दो इंटू नौ तो कितना हो गया अट्ठारह सेंटीमीटर। आपको यहाँ पे एक जो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि the ratio of areas of two similar triangles is equal to square of ratio of corresponding sides, यानी कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात बराबर क्या होता है, उनके संगत भुजाओं का अनुपात और उसका स्क्वायर कर दो। समझ आ गया? वही हमने यहाँ पे किया। बस आपको सिमिलरिटी में ये ध्यान रखना है कि जो एंगल इसका लिया गया, ये नब्बे लिया गया तो ये भी नब्बे लेंगे, अगर ये कोण है तो इसके बराबर होगा, ये वाला कोण इसके, यानी तीनों कोण जो जिसके बराबर होगा वही ऐसे लिखते चले जाएंगे, आर्डर सेम होना चाहिए। ठीक है, समझ आ गया? कोई दिक्कत? यहाँ पे हमने एसी की वैल्यू दस रख दी जो कि नौ रखनी चाहिए थी। ठीक है, ज्योमेट्री का एक और सुंदर सा प्रश्न कहा गया angle A of a quadrilateral ABCD is 26 अंश less than angle B. Angle B is twice angle C and angle C is 10 पर, 10 degree more than angle D. What would be the measure of angle A? कहा गया एक चतुर्भुज ABCD का कोण A जो है कोण B से 26 अंश कम है, कोण B जो है वो कोण C का 2 गुना है और कोण C कोण D से 10 अंश अधिक है, तो कोण A का माप क्या है? अब देखो आपसे अगर मैं कहूँ कि किसी को एज्यूम करना है तो किसको एज्यूम करोगे? जो सबसे बाद में रिलेशन दिया गया उसी को एज्यूम करिए। यानी कि अगर हम बात करें डी को डी माने या डी को एक्स मान लें तो सी कितना हो जाएगा, डी से 10 अंश अधिक, यानी कि सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस टेन। और आपको पता है कोण बी जो है वो कोण सी का 2 गुना है, यानी सी अगर एक्स प्लस टेन है, टेन है तो बी कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस ट्वेंटी। और आपको एक चीज़ पता है कि ए कोण बी से 26 अंश कम है, यानी ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू एक्स प्लस बीस माइनस छब्बीस, यानी two x minus six, two x minus six. अब आपको किसी भी चतुर्भुज के चारों कोण पता चल गए और आपको पता है कि the sum of all internal angles of a quadrilateral is equal to 360 degree, यानी एक चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योग 360 अंश होता है। सबको जोड़ दो तो x plus ten, x, two x minus six और टू एक्स प्लस ट्वेंटी जोड़ोगे तो x, x, two x, two x, यानी कि सिक्स एक्स हो गया। और 10 में से 6 जाएगा 4 और 20 24, छः एक्स प्लस चौबीस बराबर कितना, 360, यानी आपका हो गया x plus four is equal to sixty. अब अगर x प्लस फोर सिक्सटी है तो x बराबर कितना हो गया, fifty six degree, fifty six degree. अब आपसे पूछा क्या गया है, a की वैल्यू पूछी गई, a की वैल्यू थी कितनी, टू एक्स माइनस सिक्स, यानी a की वैल्यू हो जाएगी, यानी angle A is equal to हो जाएगा टू एक्स माइनस सिक्स, यानी कि दो इंटू छप्पन, एक सौ बारह में से छः घटेगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ छः अंश। तो एंगल ए की वैल्यू कितनी हो गई, it means angle A is equal to आपका आ गया hundred and six degree. Got it. Coming to the question number 3, यानी क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, सॉरी 3 हमने कर लिया, 4 पे आते हैं। कहा कि ये reduction in the price of apples enables a person to purchase 3 apples for R S one instead of R S one point two five. Question थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया है, क्वेश्चन में कुछ और था, मैंने थोड़ा सा मॉडिफाई किया है इसको। कहा गया what is the percent of reduction in the price approximately. कहा गया एक रिडक्शन किया जाता है सेब की प्राइस में, यानी सेब की कीमत में गिरावट आने के बाद एक व्यक्ति एक रुपये पच्चीस पैसे के स्थान पे एक रुपये में 3 सेब खरीद सकता है। क्योंकि कीमत में गिरावट का प्रतिशत कितना है। बहुत आसान सा इजी सा क्वेश्चन है। कहा गया कि एक रुपये पच्चीस पैसे पहले लग-, लगते थे, तब वो कितने सेब खरीद पाता था, 3। यानी पहले एक सेब का कितना रुपया लगता था, यानी पहले एक सेब का कॉस्ट प्राइस कितना था, एक दशमलव दो पाँच रुपये में अगर 3 सेब मिलते हैं, यानी एक सेब का था एक दशमलव दो पाँच बटे तीन।
और अभी कहा गया कि एक रुपये में वो तीन खरीद पा रहा है, यानी अभी कितना कॉस्ट प्राइस हो गया एक बटे तीन। तो कितने की कमी हुई? आप कहेंगे एक पॉइंट दो पाँच बटे तीन पहले कॉस्ट प्राइस था, अभी कॉस्ट प्राइस हो गया एक बटे तीन, तो कितने की कमी हुई? एक दशमलव दो पाँच बटे तीन माइनस एक बटे तीन यानी zero point two five by three, इतने की कमी हुई। क्या हुई? कमी हुई। अब अगर कमी प्रतिशत निकालना है तो इनिशियली इतना था, कमी इतने की हुई, तो हम कह सकते हैं गिरावट परसेंट या हम कह सकते हैं रिडक्शन परसेंट बराबर हो जाएगा रिडक्शन जीरो पॉइंट टू फाइव बटे थ्री बटे तीन कहें, और डिवाइडेड by जितना इनिशियली था one point two five divided by three, three three cancel हो गया, इंटू हंड्रेड कर देंगे तो ये आपका पच्चीस से कटेगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच से सौ में डिवाइड करेंगे तो बीस हो जाएगा। यानी कितने प्रतिशत की गिरावट करी गई है? बीस प्रतिशत की। समझ आ गया? यानी कि अगर आपको पहले जाते थे एक रुपये पच्चीस पैसे में खरीदने तो पहले आपको तीन टॉफ़ीज़ मिलती थी, बट अगर अभी आप जा रहे हो तो अभी आपको एक रुपये में तीन टॉफ़ीज़ मिल रही हैं। It means आपकी जो प्राइस थी, जो मार्केट प्राइस उसने, या हम कहें सेलिंग प्राइस या कॉस्ट प्राइस आपके लिए बात करें, दुकानदार के लिए सेलिंग प्राइस, आपके लिए बात करें कॉस्ट प्राइस, तो वो कितना रिड्यूस हुई? पहले आपका एक दशमलव दो पाँच रुपये बटे तीन, एक दशमलव दो पाँच बटे तीन रुपये एक टॉफ़ी का सीपी पड़ता था, अभी कितना पड़ रहा है? एक बटे तीन। रिडक्शन कितने का हुआ? Zero point two five by three का। कितने पे? One point two five by three पे। तो अगर रिडक्शन परसेंट पूछा जाएगा तो कितना हो जाएगा? रिडक्शन अपान ओरिजिनल प्राइस या initial price multiplied by hundred. Percentage में आपको पता होगा कैसे बदलते हैं। Coming to the next question, question number five, ratio and proportion का बहुत सुंदर सा प्रश्न, इसको हिंदी में मैं ट्रांसलेट कर दे रहा हूँ। कहा गया two alloys are both made up of copper and tin. The ratio of copper and tin in the first alloy is one is to three and in the second alloy is two is to five. In what ratio should the two alloys be mixed to obtain a new alloy in which the ratio of tin and copper be eight is to three? कहा गया दो मिश्र धातु, एलॉय मीन्स क्या होता है? मिश्र धातु, यानी दो मिश्र धातुएं हैं जो कॉपर एंड टिन की बनी हुई हैं, यानी कॉपर को हिंदी में क्या कहते हैं? जस्ता और तांबा, नहीं हाँ तांबा और जस्ता की बनी हुई है, ठीक है। कहा गया कि जो पहली मिश्र धातु है उसमें कॉपर और टिन का अनुपात कितना है? कॉपर और टिन का अनुपात पहली वाली मिश्र धातु में एक अनुपात तीन है और दूसरी वाली में दो अनुपात पाँच है, ठीक है। कहा गया in what ratio should the two alloys be mixed to obtain a new alloy in which the ratio of tin and copper be eight is to three. देखो आपसे कहा गया इसको किस अनुपात में मिलाया जाए, यानी फर्स्ट वाली ये है, सेकंड वाली ये है, इसको किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि हमें रिजल्टेंट एट is to three मिले। अब देखो इसको करने की कई सारी मेथड है, एक मेथड इस वीडियो में, अगली मेथड दूसरी वीडियो में, या इसी मेथड में, इसी में दो दो मेथड देख ले रहे हैं इसी वीडियो में। देखो तीसरी मेथड अगली वीडियो में। देखो आपको दिया जाए कि पहली एलॉय जो उसमें एक अनुपात तीन में है, दूसरे में दो अनुपात पाँच, तो पहले जोड़ो, एक तीन कितना होता है चार, दो पाँच सात, चार और सात का एलसीएम ले लो अट्ठाईस, चार और सात का एलसीएम। आपको पता होगा if A and B are two coprime numbers then their LCM will be product of their numbers, ठीक है, द नंबर्स. यानी कि अगर दो सहभाज्य संख्याएं हों और उनका आपसे पूछा जाए एलसीएम कितना होगा तो how will you obtain, आप कहेंगे कि उनका प्रोडक्ट निकाल लीजिए, वही हो जाएगा उनका एलसीएम। अब आपको समझ आ गया कि इनका एलसीएम कितना हो गया अट्ठाईस। अब आपको क्या करना है, चार को अट्ठाईस बनाने के लिए सात से गुणा करेंगे, तो यहाँ पे सात से गुणा हो जाएगा दोनों में, तो सात इंटू एक सात हो गया, तीन इंटू सात, और इसको सात को अट्ठाईस बनाने के लिए चार से गुणा करना पड़ेगा, यानी चार इंटू दो और पाँच इंटू चार। अब अनुपात आपका रियल वाला आ गया, यानी कि अब अनुपात आपका आ गया, कॉपर पहले में सात है और टिन इक्कीस है, और दूसरे वाले में कॉपर है आठ और टिन है बीस, यानी कि पहले में कॉपर और टिन ये अनुपात लिख लीजिए यहाँ पे सात इक्कीस और दूसरे में आठ बीस। अब मान लीजिए कि इसको x अनुपात y के अनुपात में मिलाया जाता है और रिजल्टेंट आठ अनुपात तीन बन रहा है। बेसिक समझिएगा क्वेश्चन की। अब अगर x अनुपात में मिलाओगे तो सात वाला सात एक्स बनेगा और आठ वाला आठ वाई, यानी कि इसमें कॉपर पहले वाले में सात एक्स हो रहा है, दूसरे वाले में आठ वाई, और ऐसे टिन पहले वाले में इक्कीस एक्स हो रहा है और दूसरे वाले में बीस वाई। तो टोटल कॉपर की मात्रा कितनी होगी सात एक्स प्लस आठ वाई, और टोटल टिन की मात्रा कितनी होगी इक्कीस एक्स प्लस ट्वेंटी वाई। ये एकदम बेसिक है, लेकिन आपको दिया गया जो ये अनुपात है, ये अभी अनुपात कितना है कॉपर और टिन का तीन है, तो ये आठ है। अब आठ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा छप्पन एक्स प्लस चौंसठ वाई is equal to तिरसठ एक्स प्लस साठ वाई, तिरसठ एक्स प्लस साठ वाई। अब एक्स वाले को एक साइड में ले जाओ तो तिरसठ एक्स में से छप्पन एक्स घटेगा सात एक्स is equal to चार वाई, और आपसे निकालने क्या कहा गया था एक्स अनुपात वाई, तो एक्स बटे वाई कितना हो जाएगा चार बटे सात, हम कहें एक्स अनुपात वाई कितना हो जाएगा चार अनुपात सात, तो आपका करेक्ट आंसर कितना हो गया चार अनुपात सात। अगर हमें दूसरी मेथड सीखनी है कि दूसरी मेथड क्या है तो वो भी सीख लेते हैं। देखो ये बेसिक था, हमने क्या किया, हमें सबसे पहले एलसीएम लेके दोनों की क्वांटिटी बराबर, क्वांटिटी बराबर करने के बाद हम मान लेते हैं एक्स और वाई के अनुपात में लिया गया, तो इसमें सात में एक्स का गुणा हो गया, यानी ये सात एक्स हो गया, ये इक्कीस एक्स हो गया, इधर आठ वाई हो गया, ये ट्वेंटी वाई हो गया। कॉपर की टोटल मात्रा सात एक्स प्लस आठ वाई, टीन की टोटल मात्रा इक्कीस एक्स प्लस ट्वेंटी वाई। अब दोनों का अनुपात दिया गया तीन अनुपात आठ, फाइनल मिश्र धातु में तीन अनुपात आठ है, क्रॉस मल्टीप्लाई इक्वल कर दिया, एक्स और वाई का जो अनुपात आएगा वही चार अनुपात सात, वही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन क्या ये मेथड एग्जाम में करना वाजिब होगा? नहीं, ये बहुत लंबी मेथड हो जाएगी, आपको एग्जाम में कैसे करना है। देखो अगर मैं बात करूं कि कॉपर और टिन की मात्रा पहले में दी गई है आपको कि ए, देखो कॉपर और टिन की मात्रा अनुपात कितना है एक अनुपात तीन, यानी कि कॉपर एक बटे चार हिस्सा है और टिन तीन बटे चार हिस्सा है। अरे देखो एक हिस्सा आउट ऑफ चार हिस्सा कॉपर है और तीन हिस्सा आउट ऑफ चार हिस्सा टिन है। दूसरे में अगर बात करें तो दो बटे सात हिस्सा कॉपर है और पाँच बटे सात हिस्सा टिन है। अब हमसे पूछा गया किस अनुपात में मिलाया जाए कि इनका अनुपात कितना हो जाए तीन अनुपात आठ, यानी कि तीन बटे ग्यारह इसको बनाना है यानी कि कॉपर पहले में है एक अनुपात एक बट्टे चार हिस्सा, दूसरे में है दो बट्टे सात हिस्सा, हमें बनाना है तीन बट्टे ग्यारह। बस इसी को सॉल्व कर लेना। यानी एक बट्टे चार हिस्सा है पहले वाले में, दो बट्टे सात हिस्सा है दूसरे वाले में, हमें रिजल्टेंट लाना है तीन बट्टे ग्यारह। घटाइए, एरो मेथड से करिए तो तीन बटे ग्यारह, देखो तीन बटे ग्यारह में से एक बटे चार घटाओगे तो कितना आ जाएगा, अरे देखो तीन बटे ग्यारह माइनस एक बटे चार करो तो आपका हो जाएगा एक बटे चौवालीस, यानी एक बटे चौवालीस ये हो गया। और दो बटे सात में से तीन बटे ग्यारह घटाओगे तो कितना हो जाएगा, आपका हो जाएगा दो बटे सात माइनस तीन बटे ग्यारह, यानी एक बटे सतहत्तर, एक बटे सतहत्तर। आपको क्या करना है, देखो एरो हमने गलत लगा दी, यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको इसमें से घटाना है, तीन बटे ग्यारह में से एक बटे चार घटाओ, दो बटे सात में से तीन बटे ग्यारह, और जो इसका अनुपात हो जाएगा वही आपका अनुपात हो जाएगा। तो आप क्या काम करोगे, ग्यारह से काटोगे, ग्यारह से सतहत्तर, ग्यारह चौको चौवालीस। अब इसमें आप एक बार सात से रेशियो में आपको पता होगा किसी निश्चित संख्या से गुणा भाग कर सकते हैं, अट्ठाईस से दोनों में गुणा कर दो, तो अट्ठाईस से गुणा करोगे यहाँ पे आएगा चार, यहाँ पे आएगा सात, यानी एक बटे सात अनुपात एक बटे चार था, उसमें अट्ठाईस से गुणा कर दिया तो हमारा अनुपात आ गया चार बटे सात, यानी कि अनुपात कितना हो जाएगा चार बटे सात। समझ आ गया? या आप तीन पे सॉल्व कर सकते थे कि तीन बटे चार और पाँच बटे सात का रिजल्टेंट आठ बटे ग्यारह लाना है, तो ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे। ये कहते हैं एलिगेशन मेथड। समझ आ गया कि एक बटे चार पार्ट पहले में था, दो बटे सात दूसरे में, रिजल्टेंट हमें तीन बटे ग्यारह लाना था, हमने घटा के सॉल्व कर लिया, हमारा अनुपात आ गया। समझ आ गया? अगला गया all sides of a quadrilateral A B C D touch a circle. If A B is equal to six centimetre, B C is equal to seven point five centimetre, C D is equal to three centimetre, then D A की वैल्यू पूछी गई। देखो ऐसा क्वेश्चन सी जी एल प्री में, chsl में, सी जी एल मेंस में, ऐसे हर जगह दिखाई पड़ता है। सबसे पहले ये 2016 मेंस में दिखाई पड़ा था और तभी एक ssc ने मतलब ssc में पढ़ाया जाने लगा। उसके पहले एक आध बार आया था, लेकिन अब तो हर शिफ्ट में पूछ सकते हैं। ठीक है, बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन बना दिया और इसमें है नहीं कुछ। कहा गया किसी भी चतुर्भुज ए बी सी डी की सभी भुजाएं एक वृत्त को छूती हैं, यानी कि एक वृत्त बना हुआ है उसके चारों तरफ एक क्वाड्रिलेटरल है। ठीक है, एक क्वाड्रिलेटरल इस प्रकार से है जो इसको चारों तरफ से छूता है। अब वो कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं पता वो क्वाड्रिलेटरल की क्वालिटी क्या है, प्रॉपर्टी क्या है। हमें दिया गया ए बी सी डी, यानी ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी। आपको दिया गया A B equal to six, B C equal to seven point five, C D equal to three. आपसे इसकी लंबाई पूछी। देखो अगर कोई भी सर्किल है और उसको चारों तरफ से एक क्वाड्रिलेटरल टच करता है, यानी कि उसको सरकमस्क्राइब करता है, यानी कि उसका पर मतलब पर, पर चतुर्भुज है, समझ रहे हो, यानी चारों तरफ बना हुआ चतुर्भुज है, एक वृत्त है और उसके चारों तरफ एक चतुर्भुज इस प्रकार है कि उसकी चारों भुजाएं वृत्त को टच करती हैं। तो आपको पता होगा कि आमने सामने की भुजाओं का योग बराबर होता है। ये मैंने प्रूव भी करा है और फिर से थोड़ा सा आपको हिंट दे दे रहा हूँ कैसे। आपको पता है ये वो है टेंजेंट है, तो ये ये बराबर हो जाएगा, ये ये बराबर हो जाएगा, ये ये बराबर हो जाएगा, ये और ये बराबर हो जाएगा। अब आप सामने आमने बराबर करके जोड़ दीजिएगा, यानी ये A A B B C C और डी डी। अब आपको दोनों भुजाओं की लेंथ मतलब चारों भुजाओं की लेंथ पता चल गई, दोनों को जो मतलब चारों को जोड़ेंगे दो दो को आमने सामने को, तो A plus B plus C plus D ये आ जाएगा, इन दोनों का योग और इन दोनों का योग भी बराबर आ जाएगा, तो आप कहेंगे दोनों बराबर होते हैं। देखो आपको पता चल गया कि अगर एक वृत्त है उसके चारों तरफ एक चतुर्भुज बना हुआ है और अगर चारों मतलब चतुर्भुज की चारों भुजाएं वृत्त को टच करते हैं तो उनके सामने सामने की भुजाओं का योग बराबर होता है, यानी तीन छः नौ बराबर हो जाएगा सात दशमलव पाँच प्लस एक्स, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा नौ माइनस सात दशमलव पाँच यानी एक दशमलव पाँच, और एक्स है क्या ए डी, यानी ए डी की लंबाई कितनी आ गई एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर। समझ आ गया। ये क्वेश्चन देखो बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन है, सिंप्लीफिकेशन टाइप का क्वेश्चन दिख रहा होगा। कहा गया tan square sixty plus four sine square forty five plus three sec square thirty plus five cos square ninety upon cosec thirty plus sec sixty minus cot square thirty की वैल्यू पूछी। आपको पता है कॉस नाइन्टी जीरो होता है तो ये तो खत्म हो गया। Tan square sixty, tan sixty की वैल्यू रूट थ्री उसका स्क्वायर तीन प्लस फोर इंटू साइन पैंतालीस की वैल्यू एक बटे रूट दो उसका स्क्वायर एक बटे दो plus three into sec thirty की value two upon root three उसका स्क्वायर करेंगे चार बटे तीन बटे कॉसेक थर्टी की value two plus sec sixty की value two minus cot square thirty, cot thirty की वैल्यू होती है रूट थ्री उसका स्क्वायर करेंगे तो ये तीन हो जाएगा, यानी आपका हो गया चार दो एक कम दो, दो दूनी चार, तीन तीन कट गया, यानी चार दो छः तीन नौ, ऊपर नौ आ रहा है और नीचे चार में से तीन जाएगा एक, यानी नौ माइनस नौ बटे एक, तो आंसर कितना हो गया नौ। आपका आंसर कितना हो गया नौ। समझ आ गया आपको। बस tan sixty sine forty five sec square thirty मतलब sec thirty cos ninety cosec thirty sec sixty और कॉट थर्टी की वैल्यू पता होनी चाहिए, बाकी कुछ नहीं था। देखो ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा सा था तो इसका पीडीएफ में मैंने सोल्यूशन भी दिया है और पीडीएफ में आपको सात बजे के आसपास प्रोवाइड कर देता हूँ। दो घंटे का समय होता है, दो तीन दो से ढाई घंटे का जब तक वीडियो आती है तो आप लोग सॉल्व कर लिया करिए और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें ज़्यादा अच्छे से क्लियर होंगी। फिर जो अच्छा क्वेश्चन बने उसका नोट्स बना लीजिए और तब तक आप बीस से पच्चीस मिनट में ट्राई करिए या आधा घंटा ले लीजिए बीस क्वेश्चन ट्राई करने में और उसके बाद जो क्वेश्चन फंसा है उसको मार्क करिए और जाके वीडियो में सबसे पहले वो क्वेश्चन देखिए, फिर स्टार्ट से देखिए, तो उससे आपको फ़ायदा होगा, आपके डाउट नहीं रह जाएंगे। जब आप कोई चीज़ मशक्क़त करते हैं उसको फिर सीखते हैं तो वो चीज़ें कभी भूलती नहीं, ठीक है। और अगर डायरेक्ट वीडियो देखने आ जाओगे या आपने पेन कॉपी नहीं ली होगी, रजाई में लेटे लेटे या कमले कमरे में लेटे लेटे देख रहे होगे तो वो चीज़ें उतनी अच्छे से नहीं समझ आती, ठीक है। और बाकी चीज़ें आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। अब देखो ये क्वेश्चन जो है हाइट एंड डिस्टेंस का है, बेसिकली ये पूछा कम जाता है, एक आध शिफ्ट में पूछा जाता है, लेकिन हम क्यों चूक ऐसी करके चलें कि हमें ना पता हो हाइट एंड डिस्टेंस, तो हाइट एंड डिस्टेंस पढ़ लेते हैं। कहा गया from the top of a pillar of height 20 metre the angles of elevation and depression of the top and bottom of another pillar are 30 degree and 45 degree, the height of second pillar is. समझिएगा, कहा गया कि एक दो पिलर दिए गए हैं, दो पिलर दिए गए हैं, एक पिलर के यानी एक पिलर ये है और एक पिलर ये है, अच्छा, मैंने 20 मीटर इसको क्यों माना, आपके दिमाग में सवाल उठना चाहिए। अगर नहीं उठ रहा है इसका मतलब आप डाउट में हो, आपका कॉन्सेप्ट नहीं समझना चाह रहे हो। देखो, आपको दिया गया कि एक पिलर के टॉप से, देखिए टॉप से दूसरे पिलर के टॉप का एंगल ऑफ एलिवेशन, यानी आंख उठा के जो एंगल देखा जाता है उसको एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। हमारी आंख जो है वो प्लेन से, हमारी आंख के समांतर, मतलब आंख जैसे एक प्लेन हो जो हमारी आंख से होके जा रहा हो, उससे जो कोण बनाती है किसी चीज़ को देखने में उसको एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। यानी कि ये कोण जो बनेगा इसको कहेंगे एंगल ऑफ एलिवेशन। और अगर आंख उठा के कोई चीज़ देखनी पड़ रही है इसका मतलब वो उससे ऊंची है, यानी कि ये 20 मीटर से तो ऊंचा होगा, 20 मीटर से तो ऊंचा होगा, यानी ये नहीं हो सकता और ये नहीं हो सकता। अब आपके पास दो ऑप्शन बचे हैं, ये और ये। जो लोग तुक्का मारते हैं ऐसे मारते हैं, मुझे करना होता मैं तुक्का मारता, मैं सॉल्व ना करने जाता। अब देखो, आप एक प्लेन ड्रा कर लो जिस पे दोनों लोग स्थित हैं, और कहा गया कि इस खंभे के टॉप से इसके टॉप का जो कोण है वो दिया गया है आपको 30 डिग्री, और जो ये एंगल ऑफ डिप्रेशन है, यानी कि ये वाला एंगल इसके टॉप से दूसरे के दूसरे के किसका बॉटम का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो कितना है 45 डिग्री, यानी ये एंगल 45 दिया गया तो कह सकते हैं ये भी 45 होगा। ठीक है, ये 45 है तो ये भी 45 होगा क्योंकि ये 90 है। अब अगर ये 20 है तो ये भी 20 हो जाएगा, अब अगर ये 20 है तो ये भी 20 हो जाएगा क्योंकि ये ये पैरेलल लिए गए हैं। आपका यहाँ तक 20 हो गया। हमसे दूसरे खंभे की ऊंचाई पूछी गई, यानी अगर हम इसको एच अज्यूम कर लें तो आपका निकल जाएगा। अब आप देखिए, आपको बस सीधे सीधे इस वाले ट्रायंगल में आ जाना है। इस वाले ट्रायंगल में आओ, टेन ले लो क्योंकि हमें लंब निकालना है, आधार हमें ऑलरेडी पता है 20 है, यानी हम कह सकते हैं tan thirty is equal to h upon twenty, यानी कि twenty upon root three is equal to h, यानी इसकी वैल्यू कितनी होगी एच की, twenty upon root three, twenty upon root three. अब आपसे इस वाले खंभे, पूरे खंभे की लंबाई पूछी गई थी, तो बीस तो इतना है और एच ऊपर वाला, यानी कि पूरे खंभे की लंबाई एल बराबर हो जाएगी बीस प्लस एच। एच की वैल्यू पुट कर दो, आंसर हाथ में, यानी ये हो गया बीस प्लस बीस बटे रूट तीन। तो यहाँ पे आप कॉमन क्या ले सकते हो, कॉमन क्या ले सकते हो आप, आप कॉमन ले लोगे बीस, तो बीस कॉमन ले लोगे तो आपका आएगा रूट तीन, या ऐसे बीस कॉमन ले लोगे तो आपका आ जाएगा, या बीस बटे रूट तीन कॉमन लो, बीस बटे रूट तीन कॉमन लोगे तो क्या आएगा, यहाँ पे तो रूट तीन आ जाएगा और यहाँ पे एक आ जाएगा, यानी आपका आंसर आ गया बीस बटे रूट तीन इंटू रूट तीन प्लस वन। समझ आ गया, बीस बटे रूट तीन इंटू रूट तीन प्लस एक। तो आपको ये समझना होगा, सबसे पहले क्वेश्चन अगर आपको हाइट एंड डिस्टेंस का दिखे तो आप देखो जो एंगल ऑफ एलिवेशन दिया गया है, एंगल ऑफ डिप्रेशन, अगर डिप्रेशन दिया गया है इसका मतलब अपने से नीचे वाली ऊंचाई को देख रहे हो। अगर एंगल ऑफ वो दिया गया, एलिवेशन दिया गया, यानी आंख उठा के देखना पड़ रहा है, और अगर इसके टॉप से कोई चीज़ आंख उठा के देखी जा रही है तो इसका मतलब वो इससे ऊंची है, और अगर वो इससे ऊंची है तो दूसरे खंभे को आपको बड़ा मानना पड़ेगा, यानी बीस से तो ज़्यादा होनी चाहिए दूसरे खंभे की लंबाई। ये भी बीस से कम है, ये भी बीस से कम। अब आपके पास ये दोनों ऑप्शन थे, इसी दोनों में से कोई तुक्का मार देते, फिफ्टी फिफ्टी का चांस था सही होने का। ठीक है, ये क्वेश्चन आपने देखा भी होगा, फिर से हम कर ले रहे हैं। कहा गया the value of tan one degree, tan two degree, tan three dot dot dot, यानी कि tan four, tan five, tan six, ऐसे ऐसे करते करते टेन एटी नाइन डिग्री, इसकी वैल्यू पूछी गई। प्रोडक्ट सबका लिया गया। देखो अगर आप करने जाओगे, आपको मैं सबसे पहले एक चीज़ बता दे रहा हूँ कि tan A into tan B, बहुत बार बताया फिर भी बता रहा हूँ, tan A into tan B is equal to one होता है अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश। क्यों होता है ये भी जान लीजिए, क्योंकि क्यों आप लोग नहीं जानना चाहते। देखो अब यहाँ बी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, यहाँ से ए प्लस बी अगर नब्बे अंश हो तो बी बराबर क्या हो सकता है, नाइन्टी माइनस ए। और टेन बी की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं ऐसे, tan A into tan B की जगह पे टेन नाइन्टी माइनस ए, यानी कि ये कॉट ए हो गया। अब tan A into cot A, आपको पता है कॉट ए को क्या लिख सकते हैं, हो गया tan A into cot A को क्या लिख सकते हैं, वन अपान टेन ए, तो ये कट के कितना दे देगा वन। तो इसी वजह से tan A into tan B is equal to one होता है अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश। अब देखो tan one tan eighty nine, एक और नवासी को जोड़ो नब्बे हो रहा है, तो इसका मतलब ए और बी का अगर योग नब्बे हो तो इनका प्रोडक्ट एक हो जाए। ऐसे दो और अट्ठासी, तीन और सतासी, चार और छियासी, ऐसे सब होते होते और बीच में एक आएगा जो टेन फोर्टी फाइव होगा, उसका पेयर नहीं बनेगा, बाकी सबका पेयर बन जाएगा। एक का नवासी के साथ, दो का अट्ठासी के साथ, तीन का सतासी के साथ, चार का छियासी के साथ, ऐसे तैंतालीस का सैंतालीस के साथ, तैंतालीस का सैंतालीस के साथ, फिर पैंतालीस का, क्योंकि पैंतालीस एक बार आएगा, पैंतालीस का कोई पेयर होगा नहीं, लेकिन आपका जो टेन पैंतालीस होगा उसकी वैल्यू होती है वन, तो सब वन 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 है, तो वन का गुणा वन में कितनी भी बार करो आंसर एक ही आने वाला है। यानी कि आपका tan one into tan eighty nine, tan two into tan eighty eight, ऐसे पेयर बनते चले जाएंगे। लास्ट में आपका एक बचेगा जिसका पेयर नहीं बनेगा, वो होगा टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन, तो सबकी वैल्यू वन वन, तो प्रोडक्ट कितनी बार भी करो आपका आंसर कितना आएगा वन। अच्छा, जो आपको पीडीएफ मिला होगा उसमें आपको टेलीग्राम की लिंक दी गई होगी, फेसबुक पेज की, इंस्टाग्राम, फेसबुक आईडी जरूर लाइक कर लें फेसबुक पेज, क्योंकि उससे क्या होगा कि हम जब कुछ शेयर करते हैं क्विज वगैरह तो वहाँ पे आप आसानी से देख पाते हैं, या कोई नोटिस शेयर करनी होती है तो चैनल पे नहीं शेयर कर पाते, तो कई बार टेलीग्राम पे डालना भूल जाते हो तो वहाँ पे शेयर कर देते हो। और अगर फेसबुक यूज करते हो तो एक लाइक करने से बस मेरा मनोबल ही बढ़ेगा, आपका कुछ जाएगा नहीं, ठीक है, तो कर देना इतना। कहा गया 88% percent of 370 plus 24% of 210 minus x is equal to 118, x की वैल्यू पूछी गई और कुछ नहीं। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, आसानी से कर लीजिए, या परसेंटेज का जिसका मानना है मान लीजिए। देखो अगर 88% परसेंट ऑफ 370 निकालना है तो आपका हो गया 88 into three seventy by hundred, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर लीजिए पहले ही। 24 परसेंट ऑफ 210 यानी 24 इंटू दो सौ दस बटे सौ minus x is equal to एक सौ अट्ठारह, समझिएगा। देखो अब हम क्या करते हैं, एक जीरो से एक जीरो कट गया।
अब यहाँ पे दो पंचे दस कर दो, दो बारह कर दो, दो पंचे दोबारा नहीं मतलब दो, दो से काटोगे बारह आ जाएगा, दो पंचे दस, दो चौवालीस, यानी आपका बच रहा है चौवालीस गुणे सैंतीस और प्लस बारह गुणे इक्कीस और बटे पाँच और माइनस एक सौ अट्ठारह कर दोगे तो ये आ जाएगा एक्स। अब इसको सॉल्व करो तो चौवालीस गुणे सैंतीस करने जाओगे तो आपका बड़ा हो जाएगा, मतलब ये आपका हो जाएगा लगभग, अप्रॉक्सीमेशन से भी तो कर सकते हैं, अप्रॉक्सीमेशन से कर लेते हैं या पहले ऐसे कर लो। अब चौवालीस सैंतीस का गुणा करने जाओगे तो आप क्या करोगे, आप देखो चौवालीस सैंतीस का अगर मुझे गुणा करना हो तो मैं कैसे करूँगा, चौवालीस सत्ते कितना होता है तीन सौ आठ, इनकी हासिल आई तीस, चौवालीस तिया एक सौ बत्तीस और एक मिनट, चौवालीस सत्ते तीन सौ आठ हासिल आई तीस, चौवालीस तिया एक सौ बत्तीस और तीस एक सौ बासठ, सोलह सौ अट्ठाईस हो गया। और फिर बारह का इक्कीस में गुणा करोगे दो सौ बावन बटे पाँच, पाँच इधर पाँच गुणा हो जाएगा यानी पाँच सौ नब्बे बटे पाँच यही बच रहा है। आठ दो दस, दो पाँच सात एक आठ, अट्ठारह सौ अस्सी, ये कितना हो रहा है अट्ठारह सौ अस्सी माइनस पाँच सौ नब्बे बटे पाँच आ रहा है। अठारह सौ अस्सी में से पाँच सौ नब्बे घटाओगे तो कितना बचेगा बारह सौ नब्बे बटे पाँच, डिवाइड करो तो पाँच दूनी दस, ये आपका दो उनतीस, पाँच हम पच्चीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी आपका आंसर कितना आ गया एक्स बराबर दो सौ अट्ठावन। तो आपका करेक्ट आंसर एक्स बराबर दो सौ अट्ठावन, ये डी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है, एक्स बराबर दो सौ अट्ठावन। अप्रॉक्सीमेशन से कैसे करते हैं, देखो दो सौ अट्ठावन कैसे आता है, देखो अट्ठासी परसेंट को लगभग मानो नब्बे और इधर मान लो तीन सौ साठ, नब्बे परसेंट तीन सौ साठ का निकालते तो कितना हो जाता तीन सौ चौबीस, ठीक है, और चौबीस परसेंट ये आपका चार सौ अस्सी के आसपास आता, और इसमें ये इन दोनों के सब में से एक सौ अस्सी, एक सौ अट्ठारह घटाते तो ये कितना हो जाता चार आठ दो दस, तीन चार सात एक आठ, और में से एक सौ अट्ठारह घटाओ, हमने गलत तो नहीं कर दिया, हाँ ठीक चल रहा है, यानी ये अड़तालीस हो रहा है, केवल ये अड़तालीस हो रहा है, यानी कि अड़तालीस और तीन सौ चौबीस को जोड़ के इसमें से एक सौ अट्ठारह घटाना है, तो अड़तालीस और एक सौ तीन सौ चौबीस जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा आठ चार बारह, दो चार छः एक सात, तीन सौ बहत्तर में से एक सौ अट्ठारह घटाओ तो आपका लगभग कितना आ जाता है दो सौ चौवन के आसपास। और दो सौ चौवन के सबसे खास कौन सा है दो सौ पचास, ठीक है, आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे लगभग वो तो नहीं आएगा। अब चूंकि यहाँ पे दो सौ पचास दो सौ अट्ठावन दोनों उतने ही करीब हैं, तब थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है अप्रॉक्सीमेशन से करने में, अदरवाइज आप अप्रॉक्सीमेशन से भी कर सकते हो, इतना ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, थोड़ा सा कैलकुलेशन से बचोगे। लेकिन मुझे लगता है कि कई बार आप अगर और क्वेश्चंस में समय बचा लोगे तो इसमें आप, आप डिटेल में जा सकते हो, ठीक है। अगला प्रश्न देखो मेंसुरेशन का है, कहा गया the inner circumference of a circular path around a circular lawn is 440 metre, what is the radius of the outer circumference of the path if the path is 14 metre wide. कहा गया एक वृत्ताकार लॉन है, लॉन बना लो पहले, एक वृत्ताकार लॉन है जिसके चारों ओर स्थित एक वृत्ताकार पथ की अंतः परिधि 440 मीटर है, यानी कि एक चारों तरफ ये आपका बना हुआ है और इसकी पथ की चौड़ाई दी गई है 14 मीटर, और जो इसकी अंतः परिधि है वो कितनी है, अगर इसकी रेडियस हम माने आर है, ठीक है, तो अंतः परिधि कितनी हो जाएगी टू पाई are, और ये बराबर दी गई आपको कितना चार सौ चालीस, दो पाई मतलब चौवालीस बटे सात, यानी कि चौवालीस बटे सात आर बराबर आ जाएगा सत्तर, यानी आर बराबर आपका हो गया सत्तर।
आर बराबर सत्तर यानी ये दिया गया है सत्तर, इतना सत्तर है, चौड़ाई चौदह यानी बड़े वाले रास्ते की चौड़ाई कितनी हो जाएगी, मतलब त्रिज्या कितनी हो जाएगी, बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, सत्तर अंदर वाले की और चौदह चौड़ाई यानी चौरासी हो जाएगी। अब आपसे कहा गया पथ की बाह्य परिधि की त्रिज्या ज्ञात करो, तो आपका यही तो निकालना था, आपका आंसर कितना आ गया चौरासी। समझ आ गया। तो आपको यहाँ कैलकुलेशन कुछ नहीं करनी थी, बस थोड़ा सा माइंड में, अ, मतलब माइंड में कर लेते। दो पाई को आपको पता है चौवालीस बटे सात होता है, अगर चौवालीस में डिवाइड करोगे सात आएगा और भी, अ, पाछे जीरो लगा यानी सत्तर आपका आंसर आ जाएगा। Got it. चलो ये प्रश्न देखो, कहा गया ये मैन एट, एट लिखा हुआ है, ईट का सेकंड फॉर्म, ये man ate hundred grapes in five days, पाँच दिन में उसने हंड्रेड ग्रेप्स सौ अंगूर खा लिए, पेटू था। कहा गया each day he ate six more grapes than those he ate on the earlier day, how many grapes did he eat on the first day. कहा गया कि एक आदमी है जो सौ अंगूर पाँच दिन में खाता है और प्रतिदिन जो है वो छः अंगूर पिछले दिन से ज़्यादा खाता है, यानी पहले दिन अगर एक्स खाया तो दूसरे दिन उसने कितने खाए, या माने पहले दिन अगर उसने एक्स माइनस बारह खाया तो दूसरे दिन इससे छः ज़्यादा यानी एक्स माइनस छः खाया, तीसरे दिन कितना खाया एक्स खाया, चौथे दिन कितना खाया एक्स प्लस सिक्स खाया और पाँचवें दिन कितना खाया एक्स प्लस कितना खाया एक्स प्लस बारह खाया। अब सबका योग आपको दिया गया है सौ है, यानी सबको जोड़ोगे तो पाँच एक्स बराबर सौ मिल जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना मिलेगा बीस। यानी कुल ये पाँच पहले दिन खाए, दूसरे दिन खाए, तीसरे दिन खाए, चौथे दिन खाए, पाँचवें दिन खाए और सब मिला के सौ अंगूर खाए, यानी एक्स बराबर बीस। तो आपसे कहा गया कि पच-, पहले दिन कितने खाए, तो आपने माने थे एक्स माइनस बारह, यानी एक्स बराबर बीस, बीस में से बारह जाएगा आठ, यानी पहले दिन उसने कितने खाए आठ अंगूर। ऐसे भी कर सकते थे, या आप ऐसे कर सकते थे कि अगर वो पाँच अंग दिन में सौ अंगूर खाता है यानी बीस अंगूर ऑन एवरेज खाता है, एवरेज कितना हो गया बीस अंगूर। अब बीस अंगूर एवरेज, पाँच दिन का एवरेज कौन सा होगा तीसरा दिन यानी थर्ड डे, यानी थर्ड डे वो खाता है बीस। इससे पहले, पहले वाले दिन छः अंगूर कम यानी चौदह अंगूर किस, किस दिन खाया होगा सेकेंड डे, और इससे छः अंगूर कम यानी आठ अंगूर खाया होगा फर्स्ट डे। यही आपसे पूछा गया था फर्स्ट डे कितना खाया होगा आठ अंगूर। समझ आ गया। पाइप एंड सिस्टर्न नहीं कर रहे थे तो आज हम करेंगे दोनों जो time and work and pipe and cistern का क्वेश्चन है, अभी वर्क एंड वेजेस छोड़ के चल रहे हैं वो भी करेंगे। तो आपको ये क्वेश्चन आज हम दोनों पाइप एंड सिस्टर्न ही करेंगे, टाइम एंड वर्क छोड़ के। एकदम सेम कॉन्सेप्ट बेस्ड होता है, बस इसमें वर्कर होते हैं, यहाँ पे नल होते हैं, बाकी कुछ नहीं। वहाँ पे काम करना होता है, यहाँ पे टंकी भरनी होती है, टंकी भरना भी एक काम ही है। कहा गया pipe A and B can fill a cistern in 10 hours and 15 hours respectively. When a third pipe C, which work as an outlet pipe, is also open, then the cistern can be filled in 18 hours. The outlet pipe can empty a full cistern in. कहा गया कि पाइप ए और बी एक टंकी को 10 घंटे और 15 घंटे में भर सकते हैं। जब एक तीसरा पाइप खोल दिया जाता है, तीसरा पाइप सी है जो खाली करने वाला पाइप है, उसको खोल दिया जाता है, निकासी पाइप बोले तो खाली करता है वो, उसको खोल दिया जाता है, तो टैंक को भरने में 18 घंटे ज़्यादा का समय लगता नहीं तो टैंक को भरने में 18 घंटे का समय लगता है। तो कहा गया कि आउटलेट पाइप जो है वो पूरी टंकी को कितनी देर में खाली कर देगा। एलसीएम मेथड पे जाओ, आसान पड़ेगा। देखो कहा गया कि ए बी और सी के बारे में क्या दिया गया कि ए 10 घंटे में भर सकता है, बी 15 घंटे में भर सकता है, और अगर ए प्लस बी और सी खाली करने वाला है यानी माइनस सी कार्य करते हैं तो 18 घंटे लगते हैं। अब आपको दिया गया तीन समय, तीनों समय का एलसीएम लो, 10 15 18 का एलसीएम 90, यानी 90 लीटर टंकी अगर कुल धारिता है तो 10 घंटे में 90 यानी कि एक घंटे में 9 लीटर, बी 15 घंटे में 90 यानी कि 6 लीटर प्रति घंटे, और ए बी सी जब कार्य कर रहे होते हैं तो 18 घंटे में 90 यानी एक घंटे में 5 लीटर, ये 9 लीटर, ये 6 लीटर, ये 5 लीटर। इसमें वैल्यू पुट कर दो, ए 9 भरता है, बी 6 भरता है, इसमें से सी खाली कर रहा है, टोटल 5 आ रहा है, यानी कि सी बराबर कितना हो जाएगा 15 माइनस सी बराबर 5, यानी सी बराबर 10 लीटर, यानी सी एक घंटे में 10 लीटर खाली कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे माइनस लगा है, माइनस मतलब खाली कर रहा है, यानी सी एक घंटे में 10 लीटर खाली कर रहा है, क्योंकि ए अकेले 9 लीटर भर रहा है, बी अकेले 6 लीटर, दोनों मिलकर 15 भर देते, लेकिन सी चूंकि खाली कर रहा है तो 5 ही लीटर टंकी में पानी आ रहा है, यानी 15 माइनस सी बराबर 5, यानी सी बराबर आ गया 10 लीटर। सी एक घंटे में 10 लीटर खाली करता है, तो 90 लीटर खाली करने में कितने घंटे लगेंगे, नब्बे बटे दस यानी कि 9 घंटे लगने वाले। बहुत आसान सा क्वेश्चन था। एलसीएम मेथड से जो का, किसी ने पूछा था आज मुझे टेलीग्राम पे मैसेज करता है कि सर इसको ऐसे कैसे करेंगे एलसीएम मेथड से, तो ऐसे एलसीएम मेथड से करते हैं। टाइम का क्या लेते हैं, टाइम का क्या लेते हैं, एलसीएम लेते हैं, उसी को मान लेते हैं टोटल वर्क या total capacity of the cistern. अच्छा, सिस्टर्न का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है आप सही बताइएगा, क्योंकि मैं डाउट में हूँ। एक और ले लो। कहा गया एक पाइप एक टैंक को 9 घंटे में भर सकता है। ये pipe can fill a cistern in 9 hours. Due to a leak in its bottom the cistern fills up in 10 hours. If the cistern is full in how much time will it be emptied by the leak. कहा गया एक पाइप जो है एक टैंक को 9 घंटे में भर सकता है, यानी हम मान लेते हैं एक पाइप ए है जो 9 घंटे में इसे भर सकता है। कहा गया तली में एक रिसाव है यानी कि होल है, तो अगर ये भरने और होल दोनों साथ में कार्य करते हैं तो हमारा 10 घंटे लगते हैं भरने में। तो आपसे कहा गया कि टैंक भरा हुआ हो तो रिसाव यानी होल कितनी देर में खाली कर देगा। समझ में आ गया। अब आपको मैं बताऊं कि अगर ए 9 में करता है और ए प्लस एच 10 में, एलसीएम लोगे 90 लीटर, 90 लीटर टोटल, तो ए 10 लीटर प्रति घंटे भरता है। और अगर होल भी कार्य कर रहा होता है यानी होल खाली कर रहा होता है तो ए माइनस एच 10 घंटे में 90 यानी एक घंटे में 9 लीटर। 10 लीटर ए अकेले भर रहा है, होल के कारण 9 लीटर ही भरा जा रहा है, यानी होल एक घंटे में कितना निकाल रहा है, भरता 10 लीटर है, बचता 9 लीटर, यानी 1 लीटर एक घंटे में होल निकाल दे रहा है। इसको निकालना कितना है, 90 लीटर, यानी कि रिसाव 90 लीटर निकालने में कितना समय लगेगा, अगर एक घंटे में 1 लीटर लीक करता है तो 90 घंटे में 90 लीटर लीक करेगा। कितना आसान सा आंसर था, है नहीं। अगले प्रश्न पे आते हैं। अच्छा, एस आई सी आई का मैंने क्वेश्चन नहीं लिया था शायद कल वाले set में, आज वो भी ले लो। कहा गया था simple interest on R S ten for four months at the rate of three paise per rupee per month is.
कितना आसान सा क्वेश्चन है नहीं? कहा गया कि सिंपल इंटरेस्ट निकालना है दस रुपये पे चार महीने के लिए और रेट दिया गया तीन पैसे पर रुपये। देखो एक रुपये पे जितने पैसे मिलते हैं उसी को रेट ऑफ इंटरेस्ट परसेंटेज कहते हैं, समझ रहे हो? यानी एक रुपये पे जितना ब्याज मिलता है उसी को आपने सूदखोरी में सुना होगा कि दस पैसे पे दिए हैं। दस पैसे मतलब समझ रहे हो कि एक रुपये पे दस पैसे ब्याज लेते हैं। तो अगर आपको कहा गया कि तीन पैसे पर रुपी रेट है, यानी रेट कितना हो गया सौ पैसे पे तीन पैसे, यानी तीन प्रतिशत दर है, ठीक है, तीन प्रतिशत प्रति महीने की दर है, तीन प्रतिशत मंथली वो दर दर चार्ज करते हैं। और आपको प्रिंसिपल दिया गया दस रुपये और आपको टाइम दिया गया फोर मंथ, क्योंकि यहाँ पे रेट मंथ में दिया गया है तो आप टाइम भी ले सकते हैं फोर मंथ। अब आपसे कहा गया सिंपल इंटरेस्ट, तो सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला क्या होता है, principal into rate into time. अच्छा आप लोग ये ना घबराइए कि सर आपने इजी क्वेश्चन ले लिया, कठिन भी लेंगे, लेकिन अभी आज पहली बार सिंपल इंटरेस्ट लिया है तो इसी वजह से मैंने थोड़ा सा आसान क्वेश्चन ले लिया। पी दस इंटू are तीन इंटू टी चार बटे सौ, यानी कि कितना हो गया दस गुणे तीन गुणे चार, एक सौ बीस बटे सौ, यानी एक रुपये बीस पैसे उसको क्या मिलेंगे, सिंपल इंटरेस्ट, यानी साधारण ब्याज कितना मिलेगा, एक रुपये बीस पैसे। तो आपको simple interest if the principal is P and rate per annum is R and T is the time in years, then simple interest will be P R T by hundred. तो आपको जैसे टाइम जो दिया गया उसी के अनुपात में रेट जिस अनुपात में दी गई, मान लो रेट दिया गया छमाही, तो आप समय को छमाही में बदल लोगे। अगर रेट तिमाही दिया गया यानी कि क्वार्टरली दिया गया तो आप उसको समय को क्वार्टरली बदल लोगे। अगर आपको दे दिया गया कि दो वर्ष पे, तो दो वर्ष में, मतलब जिस हिसाब से रेट दिया गया उसी हिसाब से बदल लोगे, फायदे में रहोगे, ठीक है। चलो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस भी ले लेते हैं। क्वेश्चन कहा गया ये man travels 420 kilometres in partially by rail, partially by steamer. He spends 8 hours more time on steamer. If the velocity of the steamer is 35 km per hour and velocity of rail is 65 km per hour, how much distance does he cover by steamer? कहा गया कि एक आदमी 420 किलोमीटर तय करता है, कुछ हिस्सा रेल से कुछ हिस्सा स्टीमर से। कहा गया वो आठ घंटे ज़्यादा लगाता है स्टीमर द्वारा। कहा गया इफ अगर स्टीमर की वेलोसिटी 35 हो और रेल की वेलोसिटी पैंसठ हो, तो आपसे कहा गया कि उसने स्टीमर से कितनी दूरी तय करी। हम मान लेते हैं स्टीमर से उसने ए दूरी तय करी, ये स्टीमर से, तो ट्रेन से उसने कितनी तय करी होगी, 420 माइनस है क्योंकि टोटल इतना तय। अब आपको दिया गया स्टीमर की स्पीड दी गई है कितना, स्टीमर की स्पीड कितनी दी गई है, स्टीमर की स्पीड दी गई है आपको 35 और ट्रेन की स्पीड दी गई है पैंसठ, यानी रेल की स्पीड दी गई है पैंसठ। अब अगर ए दूरी को 35 से चलेगा तो ए बटे पैंतीस समय लगेगा और 420 माइनस ए को पैंसठ से चलेगा तो 420 माइनस ए बटे पैंसठ समय लगेगा। लेकिन आपको दिया गया कि जो आ, स्टीमर पे वो समय ख़त्म करता है वो आठ घंटे ज़्यादा है ट्रेन पे ख़त्म किए गए समय से, यानी ये जो है स्टीमर वाला ये इससे आठ घंटे ज़्यादा है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आप क्या काम करेंगे, यानी यहाँ से लिख सकते हैं ए बटे पैंतीस माइनस चार सौ बीस माइनस ए बटे पैंसठ बराबर आठ, यानी कि आपका हो जाएगा सौ ए, देखो पैंसठ है प्लस पैंतीस यानी सौ ए और माइनस पैंतीस गुणे चार सौ बीस, यानी कि पैंतीस गुणे चार सौ बीस ऐसे लिखे रहो, अभी कहीं फ़ायदा उठा लेंगे इसका, और बटे पैंतीस गुणे पैंसठ, पैंतीस गुणे चार सौ बीस बटे पैंतीस गुणे पैंसठ, एकदम बेसिक है, बराबर आठ। अब आप इसको इधर भेज दो, यानी ये हो गया hundred A is equal to आठ इंटू पैंतीस, आठ तिया चौबीस, यानी कि दो सौ अस्सी इंटू पैंसठ और प्लस पैंतीस इंटू चार सौ बीस, ठीक है। एक जीरो एक जीरो एक जीरो, पाँच से काट दो, पाँच दूनी दस, पाँच तेरह पैंसठ, पाँच सत्ते, दो से काट दो, दो से कटेगा चौदह, दो से कटेगा इक्कीस, यानी आपका ए बराबर कितना आ गया चौदह गुणे तेरह एक सौ बयासी, सही चल रहा है ना, और सात गुणे इक्कीस एक सौ सैंतालीस, जोड़ दो सात दो नौ आठ चार बारह एक एक दो एक तीन, तो आपका ए बराबर कितना आ गया तीन सौ उनतीस, यानी तीन सौ उनतीस किलोमीटर वो ट्रेवल करता है। किससे, स्टीमर से। आपने माना था स्टीमर से वो कितनी डिस्टेंस कवर करता है ए, और ए आपने निकाल लिया तीन सौ उनतीस। एग्जाम में कैसे करेंगे ये आपको बहुत जल्द मैं बता दूंगा, आप ए बी मान के भी कर सकते थे, ईजी पड़ता, लेकिन मैंने इस वजह से इस वजह इस तरह करवा दिया। और मैं इसका अगला जब क्वेश्चन लूँगा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का, तो उसमें अगली मेथड बताऊंगा। मैं इस वजह से कर रहा हूँ ऐसा, आप लोगों को ये लग रहा होगा कि आप मैं शॉर्ट नहीं बताना चाहता। देखो बेसिक्स मैं मैं सोच रहा हूँ कि शुरू के दस set में आपकी बेसिक्स एकदम स्ट्रांग हो जाए, फिर पंद्रह set में हम ऐसे ऐसी मेथड करेंगे कि बेसिक्स अगर आपका स्ट्रांग रहा तो पाँच पाँच सेकेंड में कर लेंगे, तो वो एग्जाम में अप्लाई करना है। लेकिन बेसिक आपका अच्छा रहेगा तो आप सी जी एल मेन्स में जब जाएंगे तो कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो बेसिक्स से ही होते हैं, तो वो आप वो क्वेश्चंस भी कर पाएंगे, ठीक है। ट्रिक से कभी आप सारे सौ क्वेश्चन नहीं कर सकते, है ना। अगले प्रश्न पे आते हैं। I hope कि आपको बातें समझ आ रही होंगी। चलो एक और सुंदर सा क्वेश्चन ले लो, नंबर सिस्टम का या अलजेब्रा का, जिसका कहना है अलजेब्रा का हो। कहा गया x into two x plus three is equal to ninety, seven to the power y, seven y to the power minus half plus two y to the power minus half is equal to y power one by two. तो आपसे x square plus y square पूछा गया। कितना आसान सा क्वेश्चन है ना। देखो एक चीज़ बताओ मेरे भाई कि अगर आपको x into two x plus three बराबर नब्बे दिया गया है तो आप कहोगे two x square plus three x minus नब्बे इज इक्वल टू जीरो, यही दिया गया है, यही तो दिया गया। अब आप यहाँ से कहोगे कि दो इंटू नब्बे, एक सौ अस्सी के दो ऐसे गुणनखंड जिनको घटाने पे तीन आए, तो आप कहोगे पंद्रह बारह, यानी ये हो गया टू एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स माइनस बारह एक्स माइनस नब्बे इज इक्वल टू जीरो। यहाँ पे कितना कॉमन ले लो, एक्स कॉमन ले लो, तो ये आ जाएगा टू एक्स प्लस पंद्रह और यहाँ पे कितना कॉमन ले लो, यहाँ पे छः कॉमन ले लोगे तो ये बचेगा टू एक्स प्लस पंद्रह is equal to zero. तो आपका ये बनेगा x minus six into two x plus पंद्रह बराबर जीरो। तो यहाँ से x की कितनी वैल्यूज आ जाएंगी, दो, तो x बराबर छः आ जाएगा। और x बराबर माइनस पंद्रह बटे दो जो आएगा वो निगलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि आपको दिया गया x और y positive numbers, तो x की वैल्यू तो छः आ गई। अब y की वैल्यू निकाल लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। Y की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या काम करो, y के पावर माइनस हाफ से या y के पावर प्लस हाफ से दोनों पक्षों में गुणा कर दो। तो y के पावर प्लस हाफ से गुणा करोगे, यहाँ से कैंसिल, यहाँ से कैंसिल, यहाँ y power half into y power half यानी y बचेगा, यानी आपका हो गया सात प्लस दो बराबर y, यानी y बराबर कितना हो गया नौ। हमने क्या किया, y के पावर वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर लिया। अभी x बराबर छः हो गया, y बराबर नौ, x square plus y square यानी कि छत्तीस प्लस इक्यासी यानी छः एक सात आठ तीन ग्यारह, आपका आंसर कितना हो गया एक सौ सत्रह। ऑप्शन कौन सा, सी। समझ आ गया, कितना सुंदर सा प्रश्न था, है नहीं। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। ये प्रश्न देखो, अलजेब्रा का बहुत सुंदर सा प्रश्न है। कहा गया कि x by y is equal to four by nine, x by y is equal to दिया गया आपसे फोर by नाइन, ठीक है। तो आपसे कहा कि seven x square minus nineteen x y plus eleven y square upon y square की वैल्यू निकालो। वाई स्क्वायर से सब में भाग कर दो तो आपका आ जाएगा seven into x by y का whole square minus nineteen into यहाँ वाई वाई कट जाएगा तो बचेगा एक्स by वाई और प्लस इलेवन ये बचेगा। अब वैल्यू रख दो एक्स by वाई की, यानी seven into four by nine का होल स्क्वायर यानी सिक्सटीन by इक्यासी माइनस उन्नीस इंटू चार बटे नौ और प्लस ग्यारह, इक्यासी से गुणा कर दो यानी ये बचा सात इंटू सोलह माइनस उन्नीस गुणे छत्तीस और प्लस ग्यारह गुणे इक्यासी बटे इक्यासी बटे इक्यासी। एक मिनट, यहाँ पे कुछ लग गया है, बटे इक्यासी हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो, तो सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, सात गुणे सोलह, सात गुणे सोलह कितना होता है एक सौ बारह, सोलह सत्ते कितना होता है एक सौ बारह और प्लस ग्यारह गुणे इक्यासी यानी कि आपका हो गया आठ सौ इक्यानवे, ठीक है। और माइनस उन्नीस गुणे छत्तीस तो आपका आ जाएगा छः सौ चौरासी I think, उन्नीस तेरह सत्तावन, हाँ ठीक है, छः सौ चौरासी बटे इक्यासी कर लो। तो ये आपका हो गया दो एक तीन, नौ एक दस, आठ एक नौ एक दस, और में से छः सौ चौरासी घटा के इक्यासी से भाग दे देना है, तो आपका आ जाएगा नौ, यहाँ पे आ जाएगा कितना, एक मिनट, हाँ नौ हो गया, यहाँ पे नौ में से आठ घटेगा एक, और यहाँ पे बचेगा आपका नौ में से छः घटेगा तीन बटे इक्यासी, तो आपका आंसर कितना आ गया तीन सौ उन्नीस बटे इक्यासी। तो आपका करेक्ट ऑप्शन सी। कैलकुलेशन थी थोड़ी लेकिन अच्छा क्वेश्चन था। आपको क्या करना था, वाई स्क्वायर से भाग कर लेना था, एक्स बटे वाई दिया ही गया था बस, बाकी कुछ था नहीं, तो इसको आप सिंप्लीफिकेशन का भी क्वेश्चन मान सकते हो। अच्छा, एवरेज का एक क्वेश्चन देखो, बहुत ही सुंदर सा प्रश्न है। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को प्राय मिल जाते हैं क्रिकेट से रिलेटेड। कहा कि ये batsman makes a score of 87 runs in the seventeenth match and thus increases his average by 3, find his average after seventeenth match, यानी सत्रहवें मैच के बाद उसका एवरेज निकालना। देखो इसको बेसिक से करूँ या ट्रिक से, चलो पहले बेसिक कर लेते हैं, ट्रिक बाद में करेंगे कभी। देखो कहा गया कि वो सत्रहवीं इनिंग में एक बैट्समैन है, यानी एक बल्लेबाज है जो सत्रहवीं इनिंग में सोलह इनिंग तक कुछ रन बनाए रहता है, मान लो सोलह इनिंग में उसने एक्स रन बनाए हैं, या मान लो सोलह इनिंग तक उसका एवरेज जो है वो एक्स है, और वो सत्रहवीं इनिंग खेलता है और उसका जो रन बनाता है वो सतासी बनाता है, और कहा गया उसका एवरेज जो है, अब न्यू एवरेज कितना हो जाता है एक्स बटे तीन, सत्रह इनिंग का एवरेज कितना हो जाता है एक्स बटे तीन। तो आपसे कहा गया कि उसका मतलब जो सत्रहवीं इनिंग के बाद एवरेज है वो कितना होगा, यानी एक्स प्लस तीन की वैल्यू पूछी गई। देखो अगर सोलह इनिंग में उसका एवरेज एक्स था तो उसके कुल रन कितने थे सोलह एक्स, और उसने सत्रहवीं इनिंग में कितने बना लिए सत्तासी, यानी सत्रह इनिंग में उसके रन है इतने, और इनिंग कितनी है सत्रह, तो एवरेज कितना हो जाएगा, यानी एवरेज बराबर होता है रन बटे इनिंग, यानी सोलह एक्स प्लस सत्तासी बटे सत्रह। अच्छा हम ये मान के चलते हैं हर केस में वो आउट होता है, क्योंकि अगर आउट नहीं होता तो आपका एवरेज जो है वो इनिंग तो वो रन तो बढ़ते लेकिन इनिंग ना बढ़ती। तो सोलह एक्स प्लस सत्तासी बटे सत्रह इसका एवरेज हो गया, और ये एवरेज अब कितना हो जा रहा है एक्स प्लस थ्री। तो आप सॉल्व कर लीजिए, यानी सोलह एक्स प्लस सत्तासी बराबर सत्रह एक्स प्लस इक्यावन, यानी x बराबर कितना हो जाएगा सत्तासी माइनस इक्यावन छत्तीस, और x बराबर अगर छत्तीस आ गया तो न्यू एवरेज है कितना x plus three, यानी छत्तीस तीन उनतालीस। समझ आ गया। अब आप ऐसे भी देख सकते हो, देखो उसने सत्रहवीं इनिंग में रन कितने बनाए सतासी, उसने सत्रहवीं इनिंग में रन कितने बनाए सतासी, और उसका औसत कितना बढ़ गया तीन, कितने इनिंग पे सत्रह इनिंग पे, यानी सत्रह इनिंग पे उसका एवरेज तीन तीन बढ़ गया, यानी सत्रह तिया इक्यावन रन उसने ज़्यादा बना लिए किससे एवरेज से। अगर सत्रह इनिंग पे सब पे तीन तीन रुपये एक्स्ट्रा जुड़ जा रहे हैं, तीन तीन रन एक्स्ट्रा जुड़ जा रहे हैं, यानी सत्रह इनिंग में मतलब सत्रह इनिंग पे तीन तीन रन जोड़ने भर के रन उसने एक्स्ट्रा बनाए, यानी उसने एक्स्ट्रा कितने बनाए एवरेज से इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन, सत्तासी बनाए, इक्यावन ज़्यादा है एवरेज से, यानी एवरेज कितना रहा होगा छत्तीस, और कहा गया एवरेज अब बढ़ जाता है तीन, यानी छत्तीस से बढ़ के कितना हो जाएगा छत्तीस तीन उनतालीस। तो मास्टर पे शक ना करना भाई पे, ठीक है, भाई को मेथड्स आती हैं, बस कोई ज़रूरी नहीं कि शो ऑफ करना। और दूसरी चीज़ ट्रिक्स आपको अच्छी से अच्छी मिलेंगी, बस दस set एकदम बेसिक से करो मेरे कहने से। बेसिक्स आपका एक बार स्ट्रांग हो गया मेरे भाई, मान के चलना कि आपसे बेहतर मैथ कोई नहीं करेगा। फिफ्टी में फिफ्टी बहुत ईजिली है ग्रैब करना, ठीक है, इजीली है ग्रैब करना नहीं, ईजी है ग्रैब करना, या इजीली ग्रैब कर सकते हो। कहा गया if the amount is 2.25 times of the sum after two years at compound interest, यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट कर लेना, the rate of interest per annum is. कहा गया कि अगर हम क्या करते हैं कि जो धन था वो P से इसका 2.25 गुना हो जाता है, यानी 2.25 P हो जाता है, कितने वर्ष में, दो वर्ष में, यानी n बराबर दो दिया गया। तो आपसे पूछा गया रेट कितनी, देखो अगर रेट आर माने तो दो वर्ष में P कितना हो जाएगा P into one plus R by hundred to the power two, और ये बन कितना जाता है दो दशमलव दो पाँच पी, कट गया, यानी one plus R by hundred यहाँ से कितना आ जाएगा मेरे भाई, अरे दो दशमलव दो पाँच किसका स्क्वायर है एक दशमलव पाँच का, यानी one plus R by hundred बराबर वन पॉइंट फाइव, यानी हम कह सकते हैं आर by हंड्रेड बराबर कितना हो जाएगा one point five minus one, यानी जीरो पॉइंट फाइव। अब अगर आर by हंड्रेड बराबर जीरो पॉइंट फाइव तो आर बराबर कितना हो जाएगा zero point five into hundred, यानी कि फिफ्टी।
तो आर बराबर कितना हो गया, फिफ्टी परसेंट पर एनम। तो यही आपसे पूछा गया था, कितना आ गया, fifty percent per annum. I hope अब आपके सारे टॉपिक्स कवर हो रहे हैं और सब कुछ आपको समझ में भी आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फेसबुक पेज को लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है, उसको जल्दी से हज़ार लाइक तक पहुंचाओ। और हाँ, टेलीग्राम पे अगर जुड़े नहीं हैं तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। और एक चीज़ और कहना है थोड़ा सा, इंस्टाग्राम पे आओ, कभी बात करते हैं तो इंस्टाग्राम की आईडी भी दी गई है, अगर मन करेगा तो वहाँ आके कुछ भी पूछ सकते हैं। अगर मैं ऑनलाइन रहा तो जवाब जरूर दूंगा, उसमें पर्सनली इंटरेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट कल फिर मिलेगा। Bye bye, take care, love you all. और हाँ, stay studying, stay safe, bye bye.